हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम लोग फिजिक्स के इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव को डिस्कस करेंगे और ये इंपॉर्टेंट ही नहीं बहुत ही ज़्यादा आने की संभावना क्वेश्चन है, ठीक है। तो आप लोग को एग्जाम से पहले इन सारे ऑब्जेक्टिव को भी मैं जितना बता रहा हूँ उनको सबको पढ़ के जाना है, नहीं तो बहुत पछताओगे, ठीक है, एग्जाम के बाद। तो आप एक बार इसको ज़रूर देख लो शुरू से अंत तक इस वीडियो को, तब जाके आप एग्जाम दे के जाओ, आपका ऑब्जेक्टिव काफ़ी अच्छे से बन के आएंगे, आप लोग ऑब्जेक्टिव से दुखी नहीं होगे, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और कोशिश कीजिएगा वीडियो को कि शुरू से अंत तक देखें, ठीक है। तो यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, ध्यान दीजिए कि the electric field at a point near an infinite thin sheet of charged conductor is, यानी कि चालक पदार्थ से बने असीमित आवेशित पतली चादर की सतह के निकट स्थित किसी बिंदु पर विद्युत क्षेत्र का मान होता है। तो मैं आपको बता दूं जो फर्स्ट का करेक्ट आंसर जो हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, सी हो जाएगा, sigma upon two epsilon naught हो जाएगा, ठीक है। अब हम लोग यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन पे चलते हैं। सेकंड क्वेश्चन यहाँ पे क्या बोल रहा है, ध्यान दीजिए। When a body is charged its mass, तो बोल रहा है कि जब किसी वस्तु को आवेशित किया जाता है तो उसका द्रव्यमान, ठीक है। तो आपको मालूम होना चाहिए सेकंड का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, यानी कि मे इंक्रीज और डिक्रीज जो होता है वो हो जाता है, समझे। हम लोग थर्ड क्वेश्चन पे चलते हैं। थर्ड क्वेश्चन देखिए अब यहाँ पे क्या बोल रहा है थर्ड क्वेश्चन में कि the electric potential due to a small electric dipole at a large distance R from the centre of the dipole is proportional to, यानी कि किसी सूक्ष्म विद्युत द्विध्रुव के मध्य बिंदु से बहुत दूर आर दूरी पर विद्युत विभव समानुपाती होता है। तो थर्ड का भी करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, यानी कि वन अपॉन are square जो होता है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बस आपको अच्छे से देख लेना एक बार आंसर को एक दो नज़र में, वीडियो को पॉज करके बस एक बार ध्यान से पढ़ लो, फिर जाके मूव करो, नहीं तो एक कॉपी पेन ले लो, अगर आता है पहले से तो आप उसको खुद से पहले मेरे बोलने से पहले आंसर को करेक्ट करो, फिर यहाँ पे नीचे कमेंट बॉक्स में बताना कि आपके कितने क्वेश्चन जो है वो सही हुए हैं, ठीक है। अब हम लोग फोर्थ क्वेश्चन पे चलते हैं। तो फोर्थ क्वेश्चन देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है, वन सेकेंड। फोर्थ क्वेश्चन देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है कि the specific resistance of a conductor increases with, तो यहाँ पे हिंदी में किसी चालक की विशिष्ट प्रतिरोध बढ़ता है। तो ऑप्शन देख लेते हैं यहाँ पे क्या है। तो फोर्थ का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, यानी कि इंक्रीज ऑफ टेम्परेचर, तो तापमान बढ़ने से इसका जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब हम लोग फिफ्थ क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए एक वन सेकेंड, फिफ्थ क्वेश्चन यहाँ पे क्या बोल रहा है देख लेते हैं। क्वेश्चन यहाँ पे बोल रहा है कि magnetic dipole moment is a vector quantity directed from, यानी कि चुंबकीय द्विध्रुव आपूर्ण एक सदिश राशि है जो निर्दिष्ट होती है। तो यहाँ पे फिफ्थ का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, यानी कि साउथ टू नॉर्थ पोल जो होगा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। हम लोग सिक्स्थ क्वेश्चन पे चलते हैं। सिक्स्थ क्वेश्चन देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है, ध्यान दीजिए वन सेकेंड।
सिक्स सॉरी यहाँ पे सिक्स्थ क्वेश्चन देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है कि the image formed by objective lens of a compound microscope is, तो यहाँ पे बोल रहा है कि एक संयुक्त सूक्ष्मदर्शी के अभिदृश्य लेंस से बना प्रतिबिंब। तो यहाँ पे सिक्स का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, यानी कि रियल एंड लार्ज हो जाएगा, वास्तविक व बड़ा जो होगा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब हम लोग सेवन्थ क्वेश्चन पे चलते हैं। सेवन्थ क्वेश्चन देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है, सेवेंथ क्वेश्चन यहाँ पे बोल रहा है कि to remove hypermetropia lens used is, यानी कि दूरदृष्टि दोष को दूर करने के लिए प्रयुक्त लेंस होता है। तो आप सबको मालूम होना चाहिए वैसे भी इसका इसका आंसर क्या होगा, कॉन्वेक्स जो होता है इसका यूज हम लोग करते हैं, यानी उत्तल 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 लेंस का हम लोग यूज करते हैं, ठीक है। अब हम लोग एट्थ क्वेश्चन पे चलते हैं। एट्थ क्वेश्चन देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है कि which of the following phenomenon taken place when a monochromatic light is incident of a prism, ठीक है, यानी कि किसी प्रिज्म पर एक वर्णी प्रकाश के आकर्षित होने पर निम्न में से कौन सी घटना होती है। तो मैं आपको बता दूं एट का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, यानी कि डेविएशन जो होगा, विचलन जो होगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। मैं जल्दी जल्दी इसलिए बोल रहा हूँ ताकि आप लोग को कम टाइम में ये वीडियो बन जाए और आप जल्दी से बहुत सारे क्वेश्चन को एक बार रिवाइज कर पाए, ठीक है। और ये तो है ही बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो नाइन्थ क्वेश्चन पे हम लोग यहाँ पे चलते हैं। नाइन्थ क्वेश्चन देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है कि optical fibre communication is based on which of the following phenomena, यानी कि प्रकाश तंतु संचार निम्न में से किस घटना पर आधारित है, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट आंसर जो होगा नाइन का वो क्या हो जाएगा, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन हो जाएगा, यानी कि पूर्ण आंतरिक परावर्तन जो होगा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब हम लोग टेंथ क्वेश्चन पे चलते हैं। तो देखिए यहाँ पे टेंथ क्वेश्चन यहाँ पे क्या बोल रहा है, वन सेकेंड, कि the resolving power of human eye in mine in minute is, किसमें मिनट में पूछ रहा है कि मानव नेत्र का विभेदन क्षमता मिनट में होता है। तो आपको बता दो टेन का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, बी हो जाएगा, यानी कि वन जो होगा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब हम लोग इलेवन पे चलते हैं। इलेवेंथ क्वेश्चन नंबर देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है कि the minimum angular momentum of electron in hydrogen atom will be, यानी कि एच हाइड्रोजन परमाणु में इलेक्ट्रॉन का न्यूनतम कोणीय संवेग होगा, ठीक है। तो 11 का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, बी हो जाएगा, यानी कि H upon two pi joule second जो होगा यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व भी देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है, वन सेकेंड, हाँ, कि the atomic number and mass number for a specimen are Z and A respectively. बोला कि the number of neutrons in the atom will be, तो बोला कि किसी नमूना का परमाणु क्रमांक जेड तथा द्रव्यमान संख्या ए है, इसके परमाणु में न्यूट्रॉन्स की संख्या होगी। तो ट्वेल्व का क्या आंसर होगा आप लोग बताइए, यहाँ के क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, यानी कि ए से ए टू जेड हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, ठीक है। अब हम लोग थर्टीन क्वेश्चन पे चलते हैं। थर्टीन क्वेश्चन नंबर यहाँ पे क्या बोल रहा है देख लेते हैं हम लोग, कि बोल रहा है कि the quantities which remain conserved in a nuclear reaction, यानी कि नाभिकीय अभिक्रिया में संरक्षित भौतिक राशियां हैं। तो थर्टीन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, यानी कि all the all of these होगा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है।
अब हम लोग फोर्टीन क्वेश्चन पे चलते हैं। फोर्टीन क्वेश्चन यहाँ पे क्या बोल रहा है कि मीनिंग ऑफ फैक्स इज, ठीक है, देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये पूछता ही पूछता है बिहार बोर्ड, ऐसा आपको एक दो आ, पूछ देगा फुल फॉर्म बताने के लिए। तो इसमें फैक्स का अर्थ है तो आपको मालूम होना चाहिए कि फोर्टीन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, बी होगा, यानी कि फैक्सिमिल टेलीग्राफी जो होगा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब हम लोग फिफ्टींथ क्वेश्चन पे चलते हैं। फिफ्टींथ क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देखिए क्या बोल रहा है, वन सेकेंड, हाँ, कि a semiconductor is cooled from T one K to T two K then its resistance will, यानी कि एक अर्धचालक को टी वन के से टी टू के ताप पर ठंडा किया जाता है तो इसका प्रतिरोध, यानी कि तो आपको मालूम हो चाहिए फिफ्टीन का करेक्ट आंसर क्या होगा, वो क्या होता है, बढ़ता है, यानी कि इंक्रीज होता है, ठीक है। हम लोग सिक्सटीन क्वेश्चन पे चलते हैं। सिक्सटीन क्वेश्चन नंबर नंबर देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है, Thin prism of refractive index N and angle of prism A is, तो अगर हिंदी में बोले यहाँ पे तो एन अपर एन अपवर्तनांक तथा ए प्रिज्म कोण वाले पतले प्रिज्म का न्यूनतम विचलन कोण होता है, ठीक है। तो 16 का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, यानी कि एन माइनस वन ए हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, ठीक है। हम लोग 17 क्वेश्चन पे चलते हैं। 17 क्वेश्चन नंबर देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है कि power of an electric circuit is, यानी कि विद्युत परिपथ की शक्ति होती है, ठीक है। ये काफ़ी बार क्वेश्चन आ चुका है और इसका आपको मालूम होना चाहिए कि क्या हो जाएगा यहाँ पे, बी स्क्वायर बट्टा आर जो होगा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। हम लोग 18 क्वेश्चन पे चलते हैं। 18 क्वेश्चन नंबर देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है कि cylindrical lenses are use to correct the eye defect called, तो 18 का करेक्ट आंसर यहाँ पे देख लेते हैं पहले हिंदी में क्या बोला है कि बेलनाकार लेंस का व्यवहार किया जाता है आंख के उस दोष को दूर करने के लिए जिसे कहा जाता है, तो 18 का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, यानी कि एस्टी एस्टिमेटिज्म जो होगा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, 18 का सी हो जाएगा। अब हम लोग 19 क्वेश्चन पे चलते हैं। तो 19 क्वेश्चन नंबर यहाँ पे क्या बोल रहा है कि if plus Q charge is placed inside and spherical surface then total flux coming out from whole surface will be, यानी कि किसी गोलीय पृष्ठ के अंदर यदि प्लस क्यू आवेश रख दिया जाए तो संपूर्ण पृष्ठ पृष्ठ से निकलने वाला विद्युत फ्लक्स कितना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको मालूम होना चाहिए 19 का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, यानी कि क्यू बटा एप्सिलॉन not जो होगा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पे चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी यहाँ पे क्या बोल रहा है, ध्यान दीजिए कि equivalent focal length of two lenses in contact having power minus fifteen dioptre and plus five dioptre will be, तो ट्वेंटी का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, ये बोल रहा है कि दो लेंस जिनकी क्षमता प्लस माइनस पंद्रह डायोप्टर है तथा प्लस पाँच डायोप्टर है। देखिए अगर आपको लेंस का ऐसा यूनिट पूछ रहा है तो आप डायोप्टर लिखोगे, ये भी एक क्वेश्चन है अपने आप में, ठीक है। अब पूछ पूछते हैं बिहार बोर्ड, ठीक है। तो उसको समर्पित संयुक्त करने पर संयोजन की फोकस दूरी होगी, ठीक है। तो यहाँ पे ट्वेंटी का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पे आप सबको मालूम होना चाहिए, बी जो होगा इसका माइनस टेन सेंटीमीटर जो होगा वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब हम लोग यहाँ पे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है कि the power factor of L R circuit is, यानी कि एल आर परिपथ की शक्ति मूल्यांक होता है। तो ट्वेंटी वन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, यानी कि आर बट्टा में root under R square plus इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू पे हम लोग चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है, ध्यान देना आप सबको कि the direction of propagation of electromagnetic wave is, यानी कि विद्युत चुंबकीय तरंग के अंबरन की दिशा होती है। तो यहाँ पे ट्वेंटी टू का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, डी, यानी कि ई इंटू बी के समांतर जो होगा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ट्वेंटी थ्री का यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि the resistance of ideal ammeter is, ठीक है, आदर्श एमीटर का प्रतिरोध होता है। तो ट्वेंटी थ्री का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, जीरो जो होगा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब हम लोग ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन नंबर पे चलते हैं। ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन नंबर देखिए यहाँ पे क्या है, काफ़ी इजी क्वेश्चन आप सबको मालूम होनी चाहिए इसका करेक्ट आंसर कि the energy of a photon of wavelength lambda is, यानी कि लैम्डा तरंग दैर्ध्य वाले फोटोन की ऊर्जा होती है, ठीक है। तो यहाँ पे ट्वेंटी फोर का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। बिल्कुल सही आपने लिखा होगा कि एच सी बटा लैम्डा जो होगा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन नंबर को देख लेते हैं और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया इसलिए मैं इस क्वेश्चन को भी लिया हूँ। यहाँ पे बोला है कि the Boolean expression for NAND gate is, यानी कि N A N D gate is, यानी कि बोला कि N A N D gate का बुलियन व्यंजक है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए, ट्वेंटी फाइव का डी जो होगा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इसी तरीके से ऑल the best आप सब लोग एग्जाम में एकदम मन को शांत भटकाइए नहीं मन को, पूरा कंसंट्रेशन के साथ एकदम सारे क्वेश्चन को लिखना। मैं दावे के साथ कह सकता हूँ आपने अगर थोड़ा बहुत भी मेहनत किया होगा तो आपका बहुत ही अच्छा एग्जाम जाएगा, आप लोग बिल्कुल खुश हो के आओगे, ठीक है। तो ऑल the best सभी सारे सभी बच्चे को, और एकदम ध्यान से लिखिएगा, फोकस अपने क्वेश्चन पे बनाए रखिएगा, ठीक है। All the best.